हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर से अगेन Forex फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और साथ में आपको गोल्ड के, यूरो यूएसडी के ट्रेडिंग लेवल्स बताएंगे। तो आइए बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज का हम इकोनॉमिक कैलेंडर देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारी न्यूज़ है आज। जीबीपी के लिए जीडीपी का डेटा आने वाला है, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़, साढ़े ग्यारह बजे। और शाम को छः बजे आप देखेंगे कोर सीपीआई का डेटा है, ईयरली, मंथली और इनिशियल जॉबलेस क्लेम है और क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री। तो दोस्तों ये जो डेटा है काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है और इन न्यूज़ के कारण गोल्ड में आपको आज काफ़ी अच्छी वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिल सकती है। तो ये हमने देख लिया आज की न्यूज़। अब चलते हैं अपने चार्ट पर। तो दोस्तों जैसे कि आपके सामने मैंने यहाँ पर ये गोल्ड का चार्ट लगाया है, इसको मैं फोर आवर में लगाऊं तो आप इसको इस प्रकार से देख सकते हैं। हमने जो अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि गोल्ड यहाँ पर इस वाले लेवल तक जा सकता है, ये लेवल की हमने रेंज दी थी अट्ठारह सौ अड़सठ से ये अट्ठारह सौ अस्सी के बीच। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जैक्टली गोल्ड यहाँ पर अभी ट्रेड कर रहा है, फिलहाल अट्ठारह सौ छिहत्तर पर है। तो होप सो आप लोगों ने बाई करके बढ़िया प्रॉफिट बनाया हो। अभी देखिए क्या सिनेरियो रह सकता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं अल्टीमेटली गोल्ड में एक अप ट्रेंड स्टार्ट हो गया है, जैसे कि आप यहाँ से देख सकते हैं। इसको देखेंगे जैसे ये हायर हाई बना, higher low, higher high, higher low, then again higher high. तो यहाँ पर अभी क्या हो सकता है, देखिए टेक्निकली तो मार्केट देखने को इस प्रकार से ही दिख रहा है। मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, नीचे की तरफ आ सकता है यहाँ को, और उसके बाद then again new higher high बनना चाहिए। और अभी जो हमारे लेवल्स रहेंगे ऊपर की तरफ, अब हमारा लेवल रहेगा उन्नीस सौ तीस का, यानी कि उन्नीस सौ तीस का जो लेवल है हमारा उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ तीस का ये दस पॉइंट की जो रेंज है, तो गोल्ड यहाँ तक जा सकता है। लेकिन ये गोल्ड यहाँ तक कब जाएगा, तो इसके पीछे भी रीजन है। उसके पीछे जो दो रीजन सबसे बड़े हैं, सबसे पहला तो इकोनॉमिक इवेंट, जो आज मैंने आपको इकोनॉमिक इवेंट बताए हैं वो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आपको उन इकोनॉमिक इवेंट को देखने के बाद कोई डायरेक्शन मिलेगी। काफ़ी सारे लोग ऐसा पूछते हैं कि सर डेटा पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव, इसके बारे में कैसे पता करें। तो दोस्तों ऐसा पता करना काफ़ी मुश्किल होता है, आपको जस्ट एक प्रिडिक्शन करना होता है। प्रिडिक्शन होता है चार्ट की वॉल्यूम के आधार पर, यानी कि कैंडल्स के आधार पर प्राइस किस प्रकार से मूवमेंट कर रहा है। तो प्राइस के अकॉर्डिंग आप ऐसे प्रिडिक्शन कर सकते हैं, या फिर मार्केट में जो न्यूज़ चल रही है, सिनेरियो चल रहा है, ट्रेंड चल रहा है, उन सभी चीज़ों को मिला के आप एक प्रिडिक्शन कर सकते हैं कि मार्केट यहाँ तक जा सकता है या फिर न्यूज इस प्रकार से आ सकती है। तो अभी हम शाम को देखेंगे कि गोल्ड में न्यूज किस प्रकार से आती है। बाकी हमारे जो टेक्निकल लेवल इस प्रकार से ही रहेंगे। गोल्ड यहाँ से थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, देन उसके बाद फिर से ऊपर जा सकता है। तो हमने एक पॉइंट आपको बताया कि न्यूज़, न्यूज़ इसका रीजन है ऊपर जाने का।
उसके बाद जो दूसरा रीजन है दोस्तों वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। दूसरा रीजन है यहाँ पर यूएस डॉलर इंडेक्स। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये यूएस डॉलर इंडेक्स का चार्ट है और मैंने यहाँ पर प्रीवियस वीडियो में दो लाइनें लगाई थी, एक तो ये सबसे ऊपर एक सबसे नीचे। मैंने बोला था कि यूएस डॉलर यहाँ पर नीचे तक भी आ सकता है, जैसा कि अभी आ गया है। तो यहाँ पर भी यूएस डॉलर इंडेक्स एक फैंटेस्टिक लेवल पर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंसोलिडेट कर रहा है। तो यहाँ से अगर यूएस डॉलर इंडेक्स अपने इस लेवल को ब्रेक कर देता है वॉल्यूम के साथ, तो दोस्तों अल्टीमेटली गोल्ड को फिर ऊपर ही जाना है, जिस तरीके से हमें ट्रेंड देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन अगर बाई चांस, क्योंकि आज मैंने आपको बताया मार्केट में बहुत सारी न्यूज़ है, लेकिन दोस्तों अगर किसी कारणवश यहाँ पर न्यूज़ के कारण ये यूएस डॉलर इंडेक्स ऊपर की तरफ जाने लगा, यूएसडी में स्ट्रेंथ बनने लगी, तो दोस्तों वहां से गोल्ड गिर जाएगा शॉर्ट टर्म के लिए। क्योंकि टेक्निकली जैसा हम देख पा रहे हैं गोल्ड में अगर सेलिंग होगी तो वो शॉर्ट टर्म के लिए होगी, क्योंकि वहां पर ट्रेंड अभी अप हो चुका है। यहाँ पर भी अगर यूएस डॉलर इंडेक्स ऊपर की तरफ गया तो इस लेवल को जब तक वॉल्यूम के साथ ब्रेक नहीं करेगा तब तक ये ऊपर नहीं जाएगा। तो कंसोलिडेट कर सकता है, थोड़ा ऊपर भी जा सकता है, लेकिन यहाँ से ये नीचे भी आ सकता है दोस्तों। तो ये चीज़ आपको ट्रेड करनी है सेटअप के अकॉर्डिंग। जो हमारे प्राइवेट ग्रुप के मेंबर हैं दोस्तों वो स्ट्रेटजी को अगेन देखिए अगर आपको चीज़ें नहीं समझ आ रही हैं, और जो मैंने सिस्टम लगाया हुआ है चार्ट में वो लगाइए आप, उसको फोर आवर में भी देखिए और पाँच या पंद्रह मिनट में ट्रेड कीजिए, आपको बहुत क्लियरिटी मिलेगी, क्लियरिटी से आप ट्रेड कर पाएंगे। और उसके बाद अभी हम देख लेते हैं यूरो यूएसडी को। दोस्तों यूरो यूएसडी में भी देखिए सेम सिनेरियो है। यहाँ पर जब हमने लास्ट वीडियो में बात करी थी तो यूरो यूएसडी नीचे था, अभी आप देख सकते हैं अपने इस वाले लेवल पर चला गया है। मैंने बोला था कि अगर ये वाला लेवल वॉल्यूम के साथ ब्रेक हो जाता है तो अभी आप लोग बोलेंगे कि ये ऊपर तो चला गया, क्या अभी ये बाइंग जाएगा? देखिए दोस्तों डेफिनेटली जा सकता है, लेकिन वॉल्यूम के साथ अभी ब्रेक नहीं हुआ है। कोई भी आप देखेंगे कैंडल ऊपर की तरफ क्लोज नहीं हुई है वॉल्यूम के साथ। अब वॉल्यूम वॉल्यूम आप मेरे मुंह से बार बार सुनते हैं, वॉल्यूम होता है कि जो बड़ी कैंडल होती है, जैसे कि आप ये वाली देख सकते हैं, वॉल्यूम यानी कि जहां पर ज्यादा बायर या फिर ज्यादा सेलर होते हैं, तो ये जो बड़ी बड़ी कैंडल होती है इसमें होता है पोटेंशियल। तो अगर यहाँ पर भी कोई पोटेंशियल कैंडल बन जाती है इस प्रकार से, तो यहाँ पर फिर ये ट्रेंड चेंज हो सकता है। यूरो यूएसडी में आप बाई का ट्रेड ले सकते हैं पोजिशनली भी। लेकिन अगर यहाँ तक जाने के बाद छोटी छोटी ही कैंडल बनती रही और यूरो यूएसडी नीचे की तरफ आ गया तो फिर से यहाँ पर आपको नीचे की तरफ के लेवल देखने के लिए मिल सकते हैं। और अगर ये वाला लेवल ब्रेक हो गया यहाँ पर, जो मैंने यहाँ पर लोअर लो लगाया हुआ है, तो यूरो यूएसडी भी और भी नीचे जा सकता है। तो अभी बस आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अगर कोई स्ट्रेंथ वाली पोटेंशियल वाली बड़ी सी कैंडल बनती है ग्रीन कलर की, जो पावरफुल कैंडल लगे, वो आपको पता ही चल जाता है यहाँ पर देखने से। अगर आप देखेंगे यहाँ पर भी, मैं आपको थोड़ा सा ही मार्क करके दिखाता हूँ, यहाँ पर इस एरिया में कोई भी पावरफुल कैंडल नहीं है, जैसे कि ये वाली कैंडल है, ये वाली कैंडल है, या फिर ये दोनों है, ठीक है। तो आपको इस प्रकार से यहाँ पर वॉच करना है मार्केट को। बाकी ये मैंने मैनुअली बताया है, लेकिन अगर आप वो सेटअप लगाएंगे हमारे जो प्राइवेट ग्रुप में बताया गया है, तो दोस्तों आपके लिए मार्केट को आइडेंटिफाई करना, ट्रेड करना काफ़ी आसान हो जाएगा।
तो मार्केट में जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आपको आनी चाहिए मैपिंग। मैपिंग अगर आप एक बार कर लेते हैं तो उसके बाद अगर आपके पास कोई बढ़िया सेटअप है तो बढ़िया सेटअप के अकॉर्डिंग आप बिंदास ट्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको बताने का प्रयास किया है कि यूरो यूएसडी में कैसे ट्रेड करना है और साथ ही हमने आपको बताने का प्रयास किया है कि कैसे आपको गोल्ड में ट्रेड करना है। तो दोस्तों अभी आज जैसे कि हम वीडियो मॉर्निंग में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको दिन में यहाँ पर गोल्ड में कंसोलिडेशन देखने के लिए मिल सकता है। इस तरीके से रेंज भी बन सकती है, तो कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। अगर यहाँ तक भी गोल्ड आता है तो इसको हम एक न्यू हायर लो ही मानेंगे, देन उसके बाद यहाँ पर हम बाइंग कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू न्यूज़, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट दोस्तों, ट्रेड वेल और वीडियोस देखकर ट्रेड कीजिएगा। अगर आप हमारे प्राइवेट ग्रुप में हैं, अगर आप ग्रुप में ज्वाइन नहीं है तो हमें Whatsapp पर मैसेज कीजिए, नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और आपको हमारे लिंक से जस्ट एक ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना होता है, मैं बेस्ट ब्रोकर रिकमेंड करता हूं आपको। देन उसके बाद आपको डिपॉजिट के बाद जैसे ही स्क्रीनशॉट सेंड करते हैं तो आपको प्राइवेट ग्रुप में ऐड कर दिया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।